हेलो, इस वीडियो में हम IFNA function के बारे में जानेंगे। तो कभी-कभी हम अपने डेटा में काम करते हैं तो काम करने के बाद एन ए एरर आ जाती है। एग्जाम्पल के लिए बी लुकअप के द्वारा हम किसी स्टूडेंट का नेम ढूंढ रहे हैं और उस स्टूडेंट का नेम डेटा में होता नहीं है, तो हमें इस सिचुएशन में एन ए एरर आ जाती है। तो इस एन ए एरर को हटाने के लिए IFNA function का यूज़ करते हैं। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है, जहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है स्टूडेंट नेम, ये सभी स्टूडेंट नेम है। और इसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट है एक, यहाँ पे इंग्लिश सब्जेक्ट, इनके मार्क्स है नीचे कि जब हम इनको बी लुकअप के द्वारा सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद अगर कोई यहाँ पे नेम नहीं है उसको हम सर्च कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में यहाँ पे एरर शो होगी। तो इसको हम बी लुकअप के द्वारा चेक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे बी लुकअप फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखा बी लुकअप, ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया, ये यहाँ पे आ गया है बी लुकअप, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद इसको आगे दिया गया है लुकअप वैल्यू। तो यहाँ पे कहाँ पे लुकअप वैल्यू करनी है, हमने यहाँ पे करनी है। ये हमने सेल सेलेक्ट किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ गया डी थ्री। लुकअप वैल्यू के बाद कोमा है तो कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया टेबल एरे। तो टेबल एरे हम ये रेंज सेलेक्ट करेंगे, कहाँ से लेके कहाँ तक हमने ये रेंज सेलेक्ट करनी है। ये रेंज सेलेक्ट की तो ये सारी रेंज यहाँ पे आ गई। यहाँ पे ए थ्री से लेके बी सेवन तक, ये देखो ए, ये ए थ्री यहाँ से लेके ये बी कॉलम है, ये बी सेवन तक ये रेंज सेलेक्ट की, ये सारी यहाँ पे आ गई। आने के बाद आगे फिर यहाँ पे कोमा दिया गया है तो कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद कॉलम इंडेक्स नंबर कि कहाँ से हमने इसको सर्च करना है, जैसे यहाँ से करना है तो इस सेकंड यहाँ पे ये सेकंड कॉलम है तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू, ये टू लिखा। इसके बाद टू लिखने के बाद रेंज लुकअप, इसके बाद फिर यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे जीरो लगाएंगे, ये बी लुकअप फार्मूला है तो यहाँ पे जीरो लगा दिया। लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको बंद करेंगे, ब्रैकेट को ये बंद की। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे कोई भी वैल्यू हमने नहीं लिखी हुई है, तो यहाँ पे ये जो एरर आ रही है एन ए एरर यहाँ पे आ गई। तो यहाँ पे अगर हम ये जैसे ये बॉबी है, बॉबी लिखेंगे तो क्या होगा, ये एन ए एरर यहाँ से चली जाएगी।
लेकिन जो इस लिस्ट में यहाँ पे नेम नहीं है, अगर हम उसको यहाँ पे लिखेंगे तो ये एरर यहाँ पे आ जाएगी। तो ये देखो हम यहाँ पे बॉबी लिखेंगे, ये बॉबी लिखा, बॉबी लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये एरर यहाँ से हट जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया, इस लिस्ट में ये बॉबी नेम यहाँ पे है और इसके इंग्लिश में जो मार्क्स हैं ये 88 है, ये यहाँ पे शो हो गए। तो जो इस लिस्ट में होगा उसको यहाँ पे ये सर्च करेगा और जो इस लिस्ट में नहीं होगा वहाँ पे एरर आ जाएगी। सपोज करो हम यहाँ पे कुछ और लिखते हैं, जैसे यहाँ पे अजय लिखा तो अजय इस लिस्ट में नहीं है, ये देखो ये स्टूडेंट नेम ये लिखे हुए हैं, यहाँ पे अजय नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम अजय लिखेंगे तो यहाँ पे एन ए एरर आ जाएगी। ये देखो अजय लिखा, अजय लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये एन ए एरर यहाँ पे आ गई। या यहाँ पे लिखेंगे आलोक, जैसे यहाँ पे फिर क्लिक किया और यहाँ पे आलोक लिखा तो आलोक इस लिस्ट में है तो यहाँ पे एरर ये हट जाएगी। ये देखो तो यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे कुछ और लिखते हैं, जैसे ये साहिल ये लिखा, साहिल लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे फिर यहाँ पे एरर आ जाएगी। अब हम ये चाहते हैं कि ये जो यहाँ पे एरर आ रही है ये यहाँ पे एरर ना आए, इसकी जगह यहाँ पे कोई टेक्स्ट आए, जैसे कुछ भी यहाँ पे लिखेंगे इनवैलिड, कि इस एरर की जगह यहाँ पे इनवैलिड आए। तो इस एरर को हटाने के लिए हम यहाँ पे ifna function का यूज़ करेंगे। इसके बाद इसको यहाँ से डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया, डिलीट करने के बाद तो इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद ifna, तो ये यहाँ पे नीचे आ गया ifna, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये देखो डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा वैल्यू। तो वैल्यू में हम यहाँ पे बी लुकअप लिखेंगे, यहाँ पे बी लुकअप, ये देखो नीचे आ गया, यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद इसके बाद है यहाँ पे लुकअप वैल्यू, तो लुकअप वैल्यू इस सेल को हम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, ये इस सेल यहाँ पे नेम आ जाएगा डी थ्री, तो डी थ्री आने के बाद फिर यहाँ पे दिया गया है कोमा, तो कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है टेबल एरे, तो टेबल एरे इस रेंज को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो ये रेंज हमने ये सिलेक्ट की, ये सारी रेंज यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद फिर हम यहाँ पे कोमा लगाएंगे, ये देखो टेबल एरे के बाद यहाँ पे कोमा है तो कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया गया कॉलम इंडेक्स नंबर, तो ये सेकंड कॉलम है तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे टू, ये लिखा कोमा, इसके बाद जीरो लिखा, जीरो लिखने के बाद हम इस ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद कोमा लगाया, इसके बाद आगे दिया गया है वैल्यू ifna, अगर ये यहाँ पे एरर आ रही है तो उसकी जगह हम यहाँ पे कौन सा टेक्स्ट यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे इनवैलिड लिखेंगे कि एरर की जगह हमें यहाँ पे इनवैलिड मैसेज यहाँ पे शो हो। तो इसको लिखने के लिए हम यहाँ पे डबल कोट को स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे इनवैलिड। ये इनवैलिड लिखा, इसके बाद डबल कोट को बंद किया, बंद करने के बाद फिर ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया इनवैलिड। जब हम यहाँ पे लिखेंगे, जैसे ये बॉबी लिखा तो बॉबी लिखने के बाद यहाँ पे ये वैल्यू शो हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे बॉबी लिखा तो बॉबी लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये मार्क्स आ जाएंगे। ये देखो इंग्लिश में 88। या किसी और का नेम लिखेंगे, जैसे सपोज करो आलोक का नेम यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे आलोक नेम ये लिखा, लिखने के बाद एंटर प्रेस किया तो इसके मार्क्स यहाँ पे आ गए। इसके बाद कुछ और लिखेंगे, जैसे यहाँ पे हमने लिखा रमेश, रमेश लिखने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इनवैलिड आ जाएगा। ये देखो ये एंटर प्रेस किया तो ये यहाँ पे इनवैलिड आ गया, यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आई। इसके बाद अगर हम ये जाते हैं कि ये जो इनवैलिड मैसेज यहाँ पे शो हो रहा है इसकी जगह यहाँ पे ब्लैंक ही शो हो, ये भी यहाँ पे हमें शो ना हो, तो ifna function के ज़रिए हम इसको भी यहाँ पे हटा सकते हैं। तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे इनवैलिड लिखा हुआ है, इसको यहाँ से हटा देंगे। ये देखो यहाँ से इसको हटाया और एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे कोई भी यहाँ पे एरर नहीं आएगी और ना ही यहाँ पे कोई टेक्स्ट मैसेज यहाँ पे शो होगा। तो इस तरह से हम ifna function के ज़रिए एरर को यहाँ से हटा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ifna function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।